वीडियो में गौशिप करने वाले है लोधा आपन थाने में काफी रूमर्स फ्लोट हो रहे है उसमें अपने इससे शेयर करूंगा यह रूमर्स आगे चलके ड्रू हो भी सकते हैं यह पांच में से तीन रूमर्स कहां से आ रही है उसके लिए आपको एक एंड में लोकेशन पर लिके जाओंगा जिससे आपको एंसर मिल जाएगा अगर डी माट आ रहा है यह रूमर्स काफी दिनों से चल रही अपर थाने में के डी मात आने वाला है पर अफिशली अभी तक कोई सब्सक्राइब करते हैं और हर सुपे गाड़ी आती है जो सामान देखकर जाती है अगर आ जाता है तो लोग खुड दीमाट में जाके सामान देखकर ले सकते हैं जो लोधा ऊपरताने में चल रही है वह है बुलट ट्रेण काफी लोग कह रहा है कि लोधा आ निंकेबाजिनSONS का स्टेशन आने वाला है जब हमने हैं तो पता लगा कि यहां सच और आदा गलत जो गांकि सब्सक्राइब बोलते है वह यहां से 2 km की दूरी पर बनने वाला है पर यहां से 20 km की दूरी पर ट्रेंग पास यही से होने वाली है इसके लिए आपको एक लिंक शेर कर रहा हूं वह देख लीजिएगा आपने अगर मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं के तो प्लीज सब्सक्राइब क लास्ट छे मेने से यह रूमर चल रहे थी कि ATM आने वाला है आइसी आइसे बैंक आने वाला यह न्यूस नेक्स्ट लेवल है और अगर सच में रूमर हो जाती है तो अपर थाने के लोग में लिए अच्छा हो जाएगा एक बैंक भी अंदर ही खुल जाएगा फोर्थ रूम में थोड़ी सच्चाई भी है क्योंकि अभी रिसेंटली लोधा ने एक नया प्रोजेक्ट लॉंच किया था लोधा एरेक्स जो गेट नमबर दो से आक्स्टों मीटर से एक किलोमेटर की दूरी पर है गाव साइड और आगे भी लोधा और जगा एक्वायर कर रहा है और उ यहां पर लोकालिटी जहां पर कोई construction यहां चलते रहता है तो लोग बोलते है कि बड़ा मॉल बनने वाला है यहां पर बनने वाला है यही वह लोकेशन जिसमें आपकी पांच में से तीन रूमर्स का एंसर है यहां पर बैंक भी आ सकता है थोड़ा इमाजिशन को आगे ले मंदिर और स्कूल के सामने जो खाली स्पेस थी वहां फुल स्विंग में कंस्ट्रक्शन चल रहा है जब इंक्वाइरी की तो पता चला नीचे शॉप्स और उपर पार्किंग का प्लान है इसी कंस्ट्रक्शन के बेसिस पे D-Mart, ICICI Bank और Mall के रुमर्स बन रहे थे आगे चलके एक्च्वल में पता लगेगा कि कौन से आउटलेट आएंगे अगर आप मेरी विश्लिस्ट पूछे तो मैं कहूंगा मैकडॉनल्स, डॉमिनोस, D-Mart, बैंक्स और सारे बेसिक फेसिलिटीज इसी कंस्ट्रक्शन के अंडर आ जाएं आपने कोई लोधापर थाने के बारे में और रूमर सुनी है तो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा पढ़ने में मजा आएगा थैंक्यू